जय हिंद, स्वागत है आपका आपके प्यारे से YouTube channel GK underline study में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग 15 february Science exam के लिए वैसे Objective प्रश्न करने वाले हैं जो आपके पेपर में छपने वाला है। इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं रहने वाला है, इसलिए सभी प्रश्नों को अच्छे तरीके से आप लोग देखें, क्योंकि इसी तरह का प्रश्न आपके पेपर में रहने वाला है। तो चलिए बिना समय को गवाए सभी प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो इसमें आपका पहला प्रश्न है कि 20 ओम, 5 ओम तथा 4 ओम के प्रतिरोध समांतर क्रम में पैरेलल सीरीज में जो ना जोड़ा गया है, तो इसका जो ना कुल प्रतिरोध या समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो यहाँ पर हमें दो फार्मूला याद रखना है। अगर हमें सीरीज में दिया रहेगा, सीरीज कॉम्बिनेशन की बात करेगा तो ये हो जाता है आर इक्विवेलेंट, मतलब समतुल्य प्रतिरोध बराबर होता है R one plus R two plus R three, जितना रहेगा उसको हम जोड़ते चले जाएंगे। यहाँ पर ही पैरेलल में दिया गया है तो इसका हो जाता है आपका, इसका होता है one by R equivalent equal to one by R one plus one by R two plus one by R three dash dash one by R N तक होता है। जितना देगा उतना आप इस तरह से जोड़ते चले जाइएगा। तो यहाँ पर हमें, अ, समांतर क्रम में दिया गया है तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं बनाकर, इस तरह से हम इसे बना सकते हैं यहाँ पर। और इसका वैल्यू 20 ओम है और इसका 5 ओम और इसका 4 ओम। तो इसका आपको आर इक्विवेलेंट निकालना है यहाँ से ए से बी के बीच। तो चलिए सीधे फार्मूला लगाते हैं और इसका आंसर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका formula one by R equivalent. तो पहले आपको एक से पहले आर वन का करना है, उसके बाद are to इसमें लिख देंगे one by five plus one by four. यहाँ पर देखिए इसका एलसीएम लीजिएगा तो सेम यही टर्म आ जाएगा आपका। तो बीस गुने पाँच गुने चार ये पूरे लिख दीजिए। तो इससे लगाएगा तो बीस कट जाएगा, पाँच चौके बीस बच जाएगा यहाँ ऊपर पर, पाँच कटेगा तो बीस चौके अस्सी हो जाएगा। उसके बाद चार कट जाएगा तो बीस पंचे सौ हो जाएगा। उसके बाद इसको जोड़िएगा तो आप यहाँ पर हो जाएगा आपका आ, आ, अस्सी बीस सौ और दो सौ हो जाएगा, दो सौ। इसके बाद इसका कीजिएगा तो एक सौ गुने चार सौ तो चार चार सौ हो जाएगा आपका। तो दो जीरो दो जीरो कट जाएगा, दो एकम दो, दो दोनों चार, एक बटा दो आ गया। तो वहाँ पर ही वन बाई आर इक्विवेलेंट है, वन बाई आर इक्विवेलेंट बराबर वन बाई टू, यहाँ पर वन बाई टू ये गुना हो जाएगा कोना कोनी, तो यहाँ पर आर इक्विवेलेंट जो है ना आपका टू आ जाएगा। तो इस तरह से आपको इसका आंसर निकालना था। इस तरह के प्रश्न आता है तो आपको इसी तरह से सॉल्व करना है और आंसर लगाना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा दो ओम। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका, इस प्रश्न का उत्तर आप भी बता सकते हैं क्योंकि हम आपको जो पहले सेट कराए हुए थे प्रश्न का, उसमें ही प्रश्न आया हुआ है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज किसने किया, तो माइकल फेराडे ने किया था। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, माइकल फेराडे ने। उसके बाद आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, बनाता है, तो वस्तु से हमेशा अगर कहेगा छोटा प्रतिबिंब बनाता है तो हो जाएगा आपका उत्तल दर्पण। लेकिन कह रहा है कि सिर्फ छोटा प्रतिबिंब कौन बनाता है, तो ये अवतल दर्पण भी बनाता है और उत्तल दर्पण भी बनाता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका डी, अवतल एवं उत्तल दर्पण दोनों जो है वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है। जो अवतल दर्पण होता है आपका, ये वस्तु से छोटा, बड़ा और बराबर, ये तीनों प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है। लेकिन जो उत्तल दर्पण होता है वह सिर्फ वस्तु के छोटा ही प्रतिबिंब बनाएगा हमेशा, और समतल दर्पण तो वस्तु के बराबर प्रतिबिंब बनाता है। तो यहाँ पर सिर्फ छोटा प्रतिबिंब तो दोनों बनाएगा, उत्तल दर्पण भी और अवतल दर्पण भी। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका चार नंबर का प्रश्न कि चुंबकीय क्षेत्र का ऐसा ही मात्रक होता है, तो चुंबकीय क्षेत्र का ऐसा ही मात्रक टेस्ला होता है, इसे याद ही कर लीजिए, टेस्ला होता है चुंबकीय क्षेत्र का ऐसा ही मात्रक। फिर निम्नलिखित में किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं, नहीं होता है, तो सीएनजी का जो उपयोग है या खाना बनाने वाले ईंधन में हम लोग नहीं करते हैं। और बाकी बात जो है आपका हो जाएगा एलपीजी तो करते ही हैं, ये भी करते हैं, बायोगैस का भी, कोयला का भी उपयोग करते हैं, लेकिन सीएनजी का उपयोग हम लोग ईंधन में नहीं के बराबर नहीं करते हैं। फिर है सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है, तो सर्च लाइट का परावर्तक सतह जो है वो अवतल दर्पण का होता है, इसका आंसर बी हो जाएगा। उसका नेक्स्ट प्रश्न है कि हजामत के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि हजामती दर्पण के रूप में किस दर्पण का उपयोग होता है, तो अवतल दर्पण का उपयोग होता है। ये आपको याद ही कर लेना है, चाहे वह हजामती दर्पण हो, सर्च लाइट हो, गाड़ी के हेडलाइट हो, उसमें अवतल दर्पण का ही उपयोग किया जाता है। साइड मिरर में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाएगा। उसके बाद है कि प्रकाश की किरण गमन करती है, तो प्रकाश की जो किरण है वह हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है, इसका आंसर ए हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आपका कि निम्नलिखित पदार्थों में कौन चालक है, तो चालक वह होता है जिससे विद्युत धारा आसानी से प्रभावित हो सके, तो प्रभावित किसमें होता है, तो लोहा में होता है प्रवाहित। और जो कि बाकी बात ये तो होता ही है नहीं, रबर तो और भी नहीं होगा, तो इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र के किस भाग पर बनता है, तो किसी भी वस्तु हो उसका जो प्रतिबिंब है वह नेत्र के रेटिना पर बनता है, ये आपको याद रखना है, रेटिना पर। इसी को हम लोग दृष्टि पटल भी कहते हैं, दृष्टि पटल भी रेटिना को कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में किसका उपयोग लेंस बनाने के लिए नहीं किया जा सकता है, तो हवा का हो जाएगा, पानी का भी होता है, कांच का भी होता है, लेकिन पारा का नहीं होता है, इसीलिए इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा पारा। पारा से हम लोग लेंस नहीं बना सकते हैं, यहाँ पर कभी-कभी मिट्टी भी रहता है तो मिट्टी से भी नहीं बना सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका कि किसी माध्यम में प्रकाश की चाल दो गुना दस पे पावर यहाँ पर आठ होगा, दस पे पावर आठ मीटर प्रति सेकंड है, तो माध्यम का अपवर्तनांक होगा तो उसका अपवर्तनांक वन पॉइंट फाइव हो जाएगा, इसका आंसर बी होगा।
उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि वायु का निरपेक्ष अपवर्तनांक वास्तव में होता है, तो निरपेक्ष अपवर्तनांक कहेगा तो वह एक से अधिक होता है। फिर निम्न, निम्न में से कौन उभयधर्मी ऑक्साइड है, तो A L two O three जो है यह एक उभयधर्मी ऑक्साइड है। उसके बाद निम्न में कौन सा समीकरण जो है ना संतुलित है, तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। आपका ऊपर वाला जो है ना, यहाँ पर दो हाइड्रोजन, इसमें भी दो हाइड्रोजन, इसमें दो क्लोरीन, इसमें भी दो क्लोरीन, तो ये संतुलित हो जाएगा, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। उसके बाद देख नेक्स्ट है कि आपका कि निम्न में कौन अम्ल नहीं है, तो एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ही है, नाइट्रिक अम्ल है H N O three, sulphuric अम्ल है H two S O four, लेकिन क्यू एच जो है ना यह है आपका भस्म, भस्म है क्योंकि यह हाइड्रोक्साइड आयन त्याग करता है जब इसे हम जल में घोलते हैं, जिस कारण से यह अम्ल नहीं है, यह आपका भस्म है। तो राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि क्षारक को, वही बेस को जो है ना जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है, अभी तुरंत बताए जस्ट कि hydroxide ion O H minus जो है यह त्याग करता है बेस को जब हम पानी में घोलते हैं। फिर है ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र होता है तो सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, बहुत बार बता चुके हैं, इसका आंसर बी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि फेरस सल्फेट क्रिस्टल का रंग होता है, तो फेरस सल्फेट जो क्रिस्टल होता है उसका रंग हमेशा हरा ही होता है, इसका आंसर बी हो जाएगा। फिर है कि किसी भी अम्लीय विलयन का पीएच होता है तो पीएच मान जो है ना अम्लीय विलयन का सात से कम होता है, और अगर क्षारीय विलयन रहेगा तो उसका सात से अधिक हो जाएगा और उदासीन का बराबर होता है, तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि सी डबल ओ एच जो है ना क्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, तो सी डबल ओ एच को हम कहते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड कहते हैं, तो यह एसिड है तो यह अम्ल हो जाएगा आपका राइट आंसर बी। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि अभी तक ज्ञात तत्वों की संख्या कितना है, तो अभी तक ज्ञात तत्वों की संख्या एक सौ चौदह है। उसके बाद है कि यदि किसी तत्व की परमाणु संख्या बारह है तो उसकी संयोजकता क्या होगी, तो यहाँ पर हम जानते हैं कि बारह किसका होता है, तो मैग्नीशियम का होता है बारह परमाणु संख्या। तो इसे इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम लोग बोर बोरिन जो है ना बोर ब्यूरी नियम के अनुसार लिख सकते हैं, दो आठ दस दो बारह हो जाएगा। तो अंतिम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है तो इसका संयोजकता भी दो हो जाएगा। अगर इसमें कहेगा अगर एक दो तीन चार तक रहेगा तो वही हो जाएगा उसका संयोजकता, लेकिन अगर उससे अधिक होता है तो हम आठ में घटाकर उसका संयोजकता निकाल लेते हैं, लेकिन यहाँ पर अधिक नहीं है तो जो है वही हो जाएगा इसका संयोजकता अंतिम कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन। और जाके इसमें हम लोग हम लोगों ने बोर ब्यूरी नियम का उपयोग किया है। अगर आप चाहे तो आप बहु नियम के अनुसार कर सकते हैं, one S two, two S two, इस तरह से भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाला जाता है, लेकिन उसकी आवश्यकता यहाँ पर ही नहीं है, हम बोर ब्यूरी नियम के अनुसार ही निकाल सकते हैं। इसका आंसर हो जाएगा बी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका ये भी प्रश्न आप बना सकते हैं क्योंकि ये भी प्रश्न का चर्चा हम पहले कर चुके हैं कि पेंसिल बनाने में कार्बन के किस अपरूप का उपयोग किया जाता है। तो बताए थे ग्रेफाइट जो होता है, जो आप पेंसिल यहाँ पर यूज करते हैं, इसमें जो है ना ग्रेफाइट ही होता है, जो विद्युत का सुचालक होता है एक अधातु होते हुए भी। ये प्रश्न कराए हुए थे। उसके बाद है कि सिनेबार अयस्क है, तो सिनेबार का होता है सूत्र एच जी एस, तो एच जी से आप पकड़ सकते हैं, एच जी तो पारा का है, यहाँ पर ही पारा होगा तो पारा का हो जाएगा ये अयस्क है सिनेबार। उसके बाद नेक्स्ट है कि हीलियम परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो हीलियम परमाणु होता है एच ई, तो इसका होता है दो इलेक्ट्रॉन, तो इसमें पहला कक्षा ही भर जाता है, तो इसके अंतिम कक्षा और पहला कक्षा एक ही होता है, तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसका आंसर बी हो जाएगा आपका। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि निम्न में कौन अलैंगिक जनन की विधि है, तो मुकुलन भी है, द्विखंडन भी है और जाके विखंडन भी है, द्विखंडन और मुकुलन तीनों हो जाएगा। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। उसका देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि रंध्र का मुख्य कार्य क्या होता है, तो रंध्र का मुख्य कार्य कहा रहा है यहाँ पर, तो हो जाएगा गैसों का विनिमय एवं वाष्पोत्सर्जन। ये होता है रंध्र की प्रमुख कार्य जो एक पत्तियों में पाया जाता है, ये आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि अंडाणु निषेचित होता है, तो अंडाणु जो है ना हमेशा अंडाणु, बहुत सारे बच्चे गलती कर देते, कहते हैं कि ये गर्भाशय में होगा, लेकिन वो गलत हो जाएगा। जो है ना अंडाणु जो है वह फिलोपियन नलिका में निषेचित होता है, तो इसका राइट आंसर आपका जो है ना हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, फिलोपियन नलिका। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि फूल में नर जनन अंग है, तो फूल में जो नर, नर जनन अंग है वह होता है पुंकेसर, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए पुंकेसर। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न क्या कह रहा है कि इनमें से कौन जो है ना प्रकाश संश्लेषी अंगक है। ऊपर ही एक प्रश्न बताए थे उसमें था अंग, तो जो प्रकाश संश्लेषी अंग कहेगा तो वह पत्ती हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर अंगक कहा है तो हम बताए थे वहां पर हो जाएगा हरित लवक, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा हरित लवक, प्रकाश संश्लेषी अंगक है। उसके बाद है कि मनुष्य में नासिका छिद्र, ले, लेरिंक्स, ट्रेकिया और फेफड़ा, तो फेफड़ा की बात आ गया, नासिका की बात आ गया, नाक का बात आ गया, तो श्वसन तंत्र का ही होगा उदाहरण, मतलब ये सभी मिलकर श्वसन तंत्र का निर्माण करते हैं, तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा श्वसन तंत्र। उसके बाद देखिए आपका तैंतीस नंबर का प्रश्न है कि रंध्र किन कोशिकाओं से घिरे रहते हैं, तो जो रंध्र है वह द्वार कोशिकाओं से घिरे होते हैं, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए द्वार कोशिकाओं। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है कि शोषण की क्रिया जो है ना खाद्य पदार्थों का क्या होता है, शोषण की क्रिया में खाद्य पदार्थों का क्या होता है, तो उसका विघटन होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी विघटन होता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि मनुष्यों में सांस लेने एवं छोड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं, तो उसे हम श्वासोच्छ्वास कहते हैं, इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है कि नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संयोजन से बनता है, नर युग्मक हो गया, उसके बाद मादा युग्मक हो गया, ये दोनों अगर संयोग करते हैं तो आपका जायगोट का निर्माण होता है। जायगोट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये एक प्रश्न रहता ही है इससे, तो इसका जो राइट आंसर है आपका हो जाएगा जायगोट। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है कि कार्बन डाइऑक्साइड एक गैस है, तो ये एक ग्रीन हाउस गैस है, क्या है, तो यह एक ग्रीन हाउस गैस है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी ग्रीन हाउस गैस। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि इनमें कौन अपमार्जक के उदाहरण है। देखिए इसमें ऑप्शन ही गलत है, प्रश्न ही गलत लग रहा है, अपमार्जक इसमें कैसे हो जाएगा, और कौवा बीज बकरी दे दिया, ये सब गलत है, इस ऑप्शन ही मतलब प्रश्न ही गलत है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि मनुष्य में एंटीजन ए और बी रक्त में कहाँ पाए जाते हैं, तो यह जो है ना आपका आरबीसी के सतह पर पाया जाता है। आरबीसी मतलब होता है red, red blood cell, red blood cell होता है, इस पर ही जो है ना एंटीजन ए एवं बी रक्त पाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि मनुष्य के सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है, तो वह घ्राण इंद्रिय पाली जो है ना वह नियंत्रित करता है मनुष्य के सूंघने की क्षमता को। तो इस तरह से जो है ना आपका 40 Objective Question क्लियर हुआ। आशा है कि आपको पूरा समझ में आया होगा। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का कंटेंट आपको यहाँ पर मिलता है और हमेशा मिलता रहेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अपना ख्याल रखें और पढ़ाई करते रहे और परीक्षा हॉल में तबाही मचा कर आए। धन्यवाद।